नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं general education zone. दोस्तों, पुरानी पेंशन बहाली को लेके केंद्र सरकार ने बड़ा फैसला किया है। जैसा कि आपको पहले मैंने बताया था कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी ने संसद में यह ऐलान किया था कि पुरानी पेंशन बहाली को लेके एक committee का गठन किया जाएगा। आज उसी committee का गठन हो चुका है और इस committee ने क्या-क्या निर्णय लेना है, क्या-क्या रिकमेंडेशन वित्त मंत्रालय को सौंपना है और इसका क्या-क्या काम होगा, उसके बारे में पूरा डिटेल से इस वीडियो में आपको हम बताएंगे। फिलहाल इस वीडियो पर आपका क्या राय है, इस केंद्र सरकार के इस नीति पर, इस कदम पर आपका क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे, बताइएगा। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। आपको बता दें कि सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन योजना को बहाल करने की मांग पर सरकार की तरफ से यह बहुत बड़ा फैसला किया गया है। वित्त मंत्रालय ने कर्मचारियों के pension system की समीक्षा यानी NPS की समीक्षा की जाएगी। समीक्षा करने के लिए समिति का गठन कर दिया है। यह समिति वित्त सचिव, वित्त सचिव जो वित्त मंत्रालय के वित्त सचिव होते हैं, T V Somanathan की अगुवाई में गठित की गई है। यह समिति वित्त मंत्रालय या वित्त मंत्रालय और सरकार को सुझाव देगी कि क्या सरकारी कर्मचारियों पर लागू राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली के मौजूदा ढांचे में बदलाव करना जरूरी है या नहीं। मीन्स पुरानी पेंशन को लागू किया जाए या मौजूदा ढांचा प्रणाली कर्मचारियों के लिए बेनिफिट नहीं है, इसके बारे में यह committee समीक्षा करेगी। इसके अलावा और क्या-क्या करेगी आगे आप सुनिए। समिति NPS के तहत शामिल कर्मचारियों के पेंशन लाभ में सुधार की नज़र से इसे संशोधित करने पर भी सुझाव देगी। Somanathan की अगुवाई में समिति में कार्मिक और प्रशिक्षण विभाग यानी DoPT के सचिव, व्यय विभाग के विशेष सचिव और पेंशन फंड नियामक और विकास प्राधिकरण यानी PFRDA के चेयरमैन बतौर सदस्य हैं। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने पिछले महीने ही संसद में यह घोषणा किया था। कहीं ना कहीं केंद्र सरकार पर यह दबाव बनता जा रहा है कि पुरानी पेंशन को बहाली किया जाए, इसलिए केंद्र सरकार ने 2024 को इलेक्शन को देखते हुए समिति का गठन किया है और समिति जल्द ही रिपोर्ट केंद्र सरकार को सौंपेगी और सरकार जल्द ही इस पर NPS को जो है OPS में तब्दील करने की संभावना बन रही है। यानी NPS में कोई बहुत बड़ा बदलाव हो रहा है, बदलाव होने की अनुशंसा होने की उम्मीद भी है। फिलहाल आपका क्या राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मिलेंगे ऐसे ही इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।